और फिक्स सैंसंग एस फाइव एक्टिफ कीप रिस्टार्टिंग आफ्टर अपडेट प्रॉब्लम नंसकार डोस्तों सवागरेब सभी का तिकराच यूटुब चैनल पर तो दोस्तों अगर आपकी जो डिवाइस है आपकी जो सैंसंग की डिवाइस है वो अगर रिस्टार् कि आपका प्रॉब्लम डेफेडली फिक्स होजाएगा ठीक है तो यहाँ पर उसको करने का तरीकर दोस्तों आपको यहां मिलने वाले कि दॉस्तो도 हमेशन जो है अपडेट सोलुउषन रहता हैं लेकिन अप्डेट करने के बाद ही प्रॉब्लम शुरू होते तो आपको यह करके आप बेर आइकोन को क्लिक करें अगर आप उनलाइन पर सकाबाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्वीटर पर फॉलो करके मेसेज कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों आज कि इस पर बेटरीण डिवाइस के र्म जाना है थी डॉच में क्लिक करना है और उसके बाद आपको उट्रमी. यूद्भ करना है अगर यह सेट्टिंग आर्वल्द है तो इसको डिसेबल करें तो इसको भी डिसेबल कर दें ठीक है उसके बाद दोस्तों चेक करके आप देख सकते हैं अगर प्रॉब्लम सॉल्फ हो जाता है ठीक है अगर नहीं हो रहा है तो जनरल मेनेजमेंट पर जाएए स्क्रोल डाउन कीजिए रिसेट पर क्लिक करके रिसेट सेटिंग पर टेप करके मोबाइल पासवट भ और रोपर किया तो रिसेट पर जाये रिसेट को स्यलेक कीजिए रिसेट जाना होगा यहाँ पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर दीजquarters कर दीजिए करने के बाद आप्लिकेशन को अनिस्टाल कर दीजिए मोबाईल को स्वेच आपります पर रोड़ा कर सकते दोस्तोंता को सब्सक्रासं करके या फिर भी नहीं हो रहा है तो फिर दोस्तों आपके पास two option है या तो फिर आप जो है मुबाइल को factory reset कर दे या तो फिर आप जो है next update के लिए wait करें ठीक है तो अब यहीं कर सकते हैं या फिर अगर आपको technician के मदद लेना है तो आप वह भी ले सकते हैं ठाले किसी भी सेंटर ठीक है उमेद करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो बसने होगा तैंक्स पूर वाचिंग